अब गाइस मेरो को ए वीडियो इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि मैंने सुबा के टाइम एक पोल रखा थे कि मैं अभी बीजी हूँ वीडियो अभी नहीं आ सकती बाद में आएगी बट मेरी आडियेंस बोलक नहीं यार पहले वीडियो लाओ तभी सपोर्ट करेंगे त तो अब आप लोग खुस होना अब बजा आगा ना भीडो अब गैस एक गेमपले फूल गेमपले नहीं है क्योंकि मैं दो तिन दिन से विलकुल भी नहीं खेल पा रहा था इसलिए मतलब कि इस वाले गेमपले में दो तीन तीन चार पांच छे साथा आट नोदेस गेमपले तरह चलता पंदर गेमपले भी एड हो सकते हैं और उसमें वन भी फोर वन भी टू गाड़ी सुद्वारने वाला फाइट और डावलियम फाइट और मतलब की गरनेट फाइट भी हो सकता है तो बस लाज तक देखते रही है तो चलिए चलते हैं हम अपने फर्स्ट गेमपल बंदा दाएं साइड से फाइरिंग देकर मेरी पूरे एचपी कर देता है लेकिन मैं किसी तरह यहां पे मतलब हेल्थ मार लेता हूं और 70% एचपी हो जाती लेकिन तभी वह फारिंग देता है और मैं इस छोटे वाले हाउस में आ जाता हूं अब मेरे को बंदा पेड की त दे रहा था लेकिन मैं उपर वाले के क्रिपा से बच जाता हूं अभी मैं बेंडेज ही मार रहा था तब उसका दूसरा बंदा बग्गी लेकर मेरे उपर रस करता है लेकिन मैं इसे भी नोक कर देता हूं और बाद में फीनिस भी कर देता हूं अभी मैं बग्गी से उनके उपर रस करने के लिए जाई रहा था तभी बोट चचा दिख जाते हैं ते इनको पहले फिनिस करी रहा था तभी उसका तीसरा बंदा मेरे उपर इस्प्रे देता है और मेरे पूरी रेड एच्पी कर देता है और मेरे एक बोट जिसको मैं मार रह लगता हूं कि मेरे पास तो हेल्थ कीट होता नहीं है और तभी मेरे को तीसरा बंदा दिखता है जो कि दूसरे बंदे के रिवाइब दे रहा था और मैं उस पर इस्प्रे भी देता हूं और यह नोक भी हो जाता है अब सिर्फ लाश्ट वला बंदा बचा होता है जिसको मैं अपनी चील जैसे निगाहों से देख लेता हूं जो की पेड के पीछे छुपा होता है जिसका नाम रवी होता है और इसको मारने के वाद मेरा पूरा वन विप फोर क्लच कंपलीट हो जाता है अब इस दूसरे वाले गेंपले में एक बंदा गाड़ी लेकर ड्रोप लुटने के लिए आया होता है जिसको मैं एडावलीयम से मारनी के कोशिश तो करता हूं बट एक भी नहीं लगता है अब ये बंदा गाड़ी लेकर भाग नहीं वाला था इसलिए मैं एमफर निकाल लेता हूं और वर डिए डोट का स्प्रे देता हूं है या इसलिए दूबारा इस क्विता हूं ये भी बंदा मारा जाता है अब इसमा ले गम असले कर देखे लेट कि 22 समय से यह आते हैं और मैं एक ही स्प्रे में दोनों व्यट नोक कर देता हूं अब मैं एक एक करके दोनों बंदे को फिनिस कर देता हूँ अब मैं दोनों बंदे को फिनिस करके बगगी लेकर इधर के साइड जाई रहा है तो मेरे को एक जीप दिखती है और मैं तुरंत उतर जाता हूँ अब ये बंदा चाहता तो भाग भी सकता था लेकिन मेरे को जीप से चापने चक्कर में नहीं भागता है और लास्ट में मारा आई जाता है अब इस वाले गेमपले में मेरे पीछे दो बंदे जीप लेकर पड़ जाते हैं जैसा कि साउंड आपको सुनाई देही रहा होगा अगर नहीं भी सॉस हो रहा है तो मैं आपको अभी वह जीप भी दिखाई देता हूं तो बस लास्ट तक देखना कि मैं इन दोनों बंदों को कैसे अंडल करता हूं अब मैं बगगी लाकर इस नीले वाले गर पे रोक देता हूं और आप देखना कि वह उसका पहला बंदा स्टोल के लेकर आता है लेकिन मैं किसी तरह इसे भी नोक कर देता हूं और सिधा उपर भागता हूं अब मेरे को पता होते कि वह बंदा उसको रिवाइब देने जरूर जाएगा इसलिए मैं छट के उपर से कुद कर उसको मारने के लिए जाता हूं लेकिन तब तक ओ बंदा रिवाइब हो चुका होता है तो बस देखो क्या होता है अब गैसिस वाली गेमपले में मैं बगगी लेकर जा रहा था ड्रोप लूटने लेकिन मेरे को एक जीब ड्रोप पे जाती वीदिग जाती है इसलिए मैं बगगी से इधर के साईीब यह उतर जाता हूँ और आगे जने पर जीप ओला बंदा दिख जाता है जिसपे मैं इस प्रेतो देता हूँ बटो जीब के कबर में चला जाता है इसलिए मैं जीब ही पोड़ने लगता उई लेकिन वो बंदा डर के इस नीले वाले गर में भाग जाता है इसलिए मैं बग्गी लेकर इस नीले वाले गर के पास लाकार रोग देता हूँ अब मेरे को छट से उस बंदे के फुटी स्टेप आ रही होती है इसलिए मैं एक नेट लेकर उपर मतलब की छट पे फेक देता हूँ और तुम इसका कमाल देखो और वो बंदा पुट भी जाता है तो गाज कैसी लगी वीडियो तो कमेंट करके जरूर बताना तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट किसी खतरनाक गिंपले में तब तक के लिए टाटा बाबा टेक केर